हेलो बच्चों, इलेवंथ के एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं, लेकिन बच्चों के कम मार्क्स आए हैं, जिसके कारण जो है उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है और वो हमें लगातार कमेंट कर रहे हैं कि सर जो है मेरे मैथ में जो है 49 आए हैं। किसी को कहना है कि मेरे साइंस में जो है टोटल परसेंटेज 50 ही आई है, तो क्या मुझे साइंस स्ट्रीम मिल जाएगी, कॉमर्स मिल जाएगी, विथ मैथ, विदाउट मैथ? तो कई सारे सवाल हैं, उसको लेकर भी जो है इस वीडियो में पूरी कंप्लीट जो है आपके एडमिशन के रिगार्डिंग कई सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे, तो उनको जो है पूरी कंप्लीट इस वीडियो में डिटेल में कवर करेंगे। और साथ ही साथ जो भी स्टूडेंट जो है दिल्ली गवर्नमेंट में एडमिशन के लिए जो है उन्होंने फॉर्म भरा है तो भी मैं आपको कवर करूंगा। तो जैसे कि आपको मैं ऑलरेडी ये बता चुका हूं कि इस बार जो है आपको एडमिशन लेने के लिए जो आपका परसेंटेज रिक्वायर होगा आपका साइंस विथ मैथ के लिए और विदाउट मैथ के लिए, कॉमर्स विथ मैथ के लिए और विदाउट मैथ के लिए कुछ इस तरीके से है। आप लोग ऑलरेडी मैंने क्लियर कर रखा है। देश भर के हर एक राज्यों में जो है एडमिशन इलेवंथ के ऑलरेडी स्टार्ट हो चुके हैं। आप लोग के कई सारे सवाल आ रहे थे, यहाँ पे सबसे पहला सवाल कवर कर लेते हैं दीपांशु का। इनका कहना है कि मेरे 56.2% इनके मार्क्स आए हैं क्लास 10 में, लेकिन जो है ये कॉमर्स, कॉमर्स विथ मैथ चाहिए तो क्या मिल जाएगा? क्राइटेरिया को सबसे पहले यहाँ पे साफ साफ देख लेते हैं। क्राइटेरिया क्या कहता है? क्राइटेरिया कहता है कि कॉमर्स विथ मैथ लेने के लिए जो है मैथ में मिनिमम 50% मार्क्स चाहिए। अकॉर्डिंग जो है आप कॉमर्स विथ मैथ के लिए एलिजिबल नहीं है, क्योंकि कॉमर्स विथ मैथ के लिए जो है मैथ में कम से कम जो है 50 नंबर होने चाहिए, लेकिन आपके 46 नंबर है। तो ऐसे जो छात्र जिनके एक मार्क्स जो है 50 नंबर से कम है, दो मार्क्स कम है, तो ऐसे में जो है उन छात्रों को जो है कॉमर्स विदाउट मैथ के लिए जाना चाहिए। अगर साइंस, साइंस के लिए जा रहे हैं तो साइंस विदाउट मैथ के लिए जाइए, क्योंकि मिनिमम आपको मार्क्स जो है यहाँ पे दिख रहा है, ये मिनिमम मार्क्स आपको इतना होना ही चाहिए, यानी कि 100 नंबर का आपका पेपर होता है जिसमें यहाँ पे सबसे कम मार्क्स रखा गया है कि आपको 50 मार्क्स भी आप ले आते हैं तो आपको विथ मैथ दे दिया जाएगा। लेकिन अगर आप 49 ही मार्क्स आपके आए हैं, 48 मार्क्स आए हैं, तो आप जो है इस गाइडलाइंस के मुताबिक जो है आप एलिजिबल नहीं है इस स्ट्रीम के लिए। तो अगर आप फॉर्म भरेंगे तो उसमें ये हो सकता है कि 80% चांसेस होंगे कि आपको, आपको जो है वो स्ट्रीम ना मिले। 20% चांसेस इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि कोविड ईयर चल रहा है, तो कोविड ईयर में जो है कई सारे राज्यों, कई सारी राज्य सरकार ने ये कहा है कि इस बार जो है छात्रों को जो है, तो इस बार जो है एडमिशन में छात्रों को रिलैक्सेशन भी जो है गवर्नमेंट की तरफ से दी जाएगी। तो इस अकॉर्डिंग ये भी हो सकता है कि 20% आपके चांसेस हैं कि आपको ये दे भी दिया जाए। केस में आपको क्या करना चाहिए, आप कॉमर्स विदाउट मैथ के लिए भरिए। दीपांशु, अगर आपको लगता है कि मुझे विथ मैथ ही लेना है तो आप क्या करिए कि विथ मैथ के लिए फॉर्म भर दीजिए, और जब आपका नाम नहीं आएगा तो आप जो है सेकंड साइकिल जो एडमिशन का चालू होगा उसमें आप विदाउट मैथ आप फॉर्म भर दीजिएगा। अब दूसरे सवाल की बात करते हैं, इनका कहना है कि इलेवंथ के लिए जो है इन्होंने फॉर्म भर दिया है, तो मैं आपको बता दूं कि आपका एडमिशन कब तक हो जाएगा। ये पूछना चाह रहे हैं कि मेरा एडमिशन कब तक हो जाएगा इलेवंथ में। तो जो छात्र जो है जिन्होंने साइकिल 1 के दौरान जो है जो भी फॉर्म भरेंगे, यानी कि आपका 6 तारीख से लेकर 16 तारीख के बीच में जो है आपके फॉर्म भरे जा रहे हैं, तो इस दौरान जो भी छात्र जो है रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उनका जो है 25 तारीख को नाम आएगा, यानी 25 अगस्त को जो है आपका नेम डिस्प्ले होगा उस स्कूल में जिस स्कूल के लिए आपने फॉर्म भरा होगा। अब यहाँ पे साथ साथ एक और सवाल ये भी पूछते हैं कि मेरी परसेंटेज जो है टेंथ में 63 आई है, जिसमें मैथ मैथ में 52 है, एसएसटी में 69 है, इंग्लिश में आपका 68 है। इस अकॉर्डिंग जो है आप 100% एलिजिबल हैं कॉमर्स विथ मैथ के लिए, तो आपको जो है मिल जाएगी कॉमर्स विथ मैथ, आप एलिजिबल हैं। और
क्या आपको पढ़ाई में आते हैं डाउट? तो सिंपली पाँच सेकंड में डाउटनट पे करो नो से आउट। सिंपली आपको जिस क्वेश्चन में डाउट है उसकी फोटो खींचो, क्वेश्चंस को क्रॉप करो, तुरंत video solutions आपको मिलेगा डाउटनट पे। चाहे वो क्वेश्चंस आपका फिजिक्स का हो, केमिस्ट्री हो, मैथ Biology हो, CBSE board, UP board, Maharashtra board या देश भर की तमाम कोई सी भी State Boards हो, या Class 6 to 12 तक का क्वेश्चन हो, IIT-JEE Mains and Advanced के क्वेश्चन हो, सभी का तुरंत video solutions मिलेगा आपको Doubtnut App पे। इसके साथ ही डाउटनट पे चल रही है डेली लाइव क्लासेस, वो भी आपके अपने लैंग्वेज इंग्लिश एंड हिंदी में, जहां आपको पूरा कोर्सेज पढ़ाया जा रहा है। तो आप इस कोर्सेज का हिस्सा बनिए और आप भी डाउनलोड करिए डाउटनट।
अब तीसरा सवाल को लेते हैं। तीसरा सवाल जो है रोहित कुमार का है। इनका पूछना है कि एडमिशन्स हो जाने के बाद क्या जो नेम है, यानी कि कहना चाह रहे हैं कि नेम जो है क्या स्कूल के बाहर ही देखना पड़ेगा या लॉगिन आईडी से भी पता चल जाएगा। आपको लॉगिन आईडी भी देखने की जरूरत नहीं है, आपको स्कूल भी जाने की जरूरत नहीं है। जैसे है आपका नाम आ जाएगा उस स्कूल में जिस स्कूल के लिए आपने फॉर्म भरा होगा, तो आपको जो है एक मैसेज आ जाएगा, यानी रजिस्ट्रेशन के समय आपने जो नंबर दिया होगा उस मैसेज, यानी रजिस्ट्रेशन के समय जो आपने नंबर दिया होगा उस पर एक मैसेज आ जाएगा कि आपका नाम जो है इस स्कूल में आ चुका है, आप जो है एडमिशन्स के लिए वहां पे जा सकते हैं। ये पूरी कंप्लीटली जो है आपको 25 तारीख को पता चल जाएगा, यानी 25 अगस्त को जो है ये लिस्ट आ जाएगी। उसके बाद जो है आपको ये मैसेज आ जाएगा। अगर मैसेज नहीं आता है तो आप स्कूल में भी फिजिकली विजिट कर सकते हैं। अब बात करते हैं चौथा सवाल। तो चौथा सवाल जो है 62% इनकी आई है, बट मैथ में जो है 62 आई है और साइंस में जो है 72 आई है। तो क्या साइंस स्ट्रीम मिल जाएगी? साइंस स्ट्रीम के लिए जो है आप 100% एलिजिबल हैं, आप विथ मैथ के लिए भी एलिजिबल हैं और विदाउट मैथ के लिए भी एलिजिबल हैं। तो आप साइंस स्ट्रीम जो भी लेना चाहें, पीसीएम या पीसीबी, आपको दोनों स्ट्रीम जो है आपको मिल जाएगी, आपको मिल जाएगी। आप फॉर्म भर दीजिए, क्योंकि फॉर्म जो है लास्ट डेट उसका 16 अगस्त है। जो भी छात्र दिल्ली के गवर्नमेंट स्कूलों में एडमिशन कराना चाहते हैं उनका लास्ट डेट जो है 16 अगस्त ही है साइकिल वन के लिए। यानी जल्दी से इलेवंथ में एडमिशन कराना चाहते हैं तो आपको देर नहीं करना चाहिए, 16 अगस्त तक लास्ट डेट है। तो जल्दी से जो भी छात्र जिन्होंने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है वो जल्दी से जल्दी फॉर्म भर दीजिए। पूरी क्राइटेरिया जो है आपको परसेंटेज इस अकॉर्डिंग देख लीजिए, आपके सब्जेक्ट वाइज मार्क्स इतने होने चाहिए, साथ ही साथ ओवरऑल परसेंटेज आपकी इतनी होनी चाहिए। इधर आपका स्ट्रीम है, ये आपका जो है टोटल परसेंटेज है, इतनी परसेंटेज आपकी टोटल होनी चाहिए। तीन सब्जेक्टों में जो है आपके मिनिमम इतने मार्क्स होने चाहिए, हर एक स्ट्रीम के लिए अलग अलग है। तो यहाँ पे पूरी कंप्लीटली आप देख लीजिए, इस अकॉर्डिंग आप लोग फॉर्म भर दीजिए। और साथ ही साथ जो अदर स्टेट की बात करें, जो भी अदर स्टेट के बच्चे हैं उनका भी जो है सिमिलर क्राइटेरिया कुछ इस तरीके से होने वाला है। ये हो सकता है कि वहाँ पे जो है 55 की जगह 60 हो जाए, या ये भी हो सकता है कि 55 का वहाँ 55 ही रहे, लेकिन जो है सिमिलर ही इसी तरीके से होगा, ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। गवर्नमेंट स्कूलों की बात कर रहे हैं, प्राइवेट स्कूलों में मैंने बताया कि वहाँ की प्राइवेट स्कूल खुद डिसाइड करते हैं। तो ये भी हो सकता है कि 80 पे आपको साइंस देखने को मिले, तो ये भी हो सकता है कि आपको 70 पे साइंस देखने को मिले, और ये भी हो सकता है कि आपके 50 आए हों लेकिन फिर भी आपको साइंस दे दिया जाए, क्योंकि वहाँ पे पैसा बोलता है। प्राइवेट स्कूल में पैसा दीजिएगा तो आपको साइंस भी दे देंगे, कॉमर्स भी दे देंगे, आर्ट्स भी दे देंगे, आपको जो स्ट्रीम चाहिए। एडमिशन के रिगार्डिंग कोई भी सवाल हो तो आप लोग नीचे कमेंट कर सकते हैं। आपके एडमिशन के रिगार्डिंग जो है इसी तरीके से मैं वीडियोस के माध्यम से जो है आपको रिप्लाई दे दूंगा। तभी इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।